Friends, welcome to my S Y education for mission channel में आपका स्वागत है। बहुत बड़ी खुशखबरी, यानी जो शिक्षक बनने का इंतजार कर रहे थे उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी हम लेकर के प्रेजेंट है। जैसे स्क्रीन पे आप देख करके आपको समझ में आ गया होगा, यूपी पीएससी ब्रेकिंग न्यूज़ बहुत बड़ी दस हज़ार सात सौ पदों पे। इससे पहले भी मैं इस पे आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे चुकी थी कि बहुत बड़ी खुशखबरी विज्ञापन जारी होने वाला है, तो ये घोषणा हो चुकी है और ये खुशखबरी आपके लिए मैं यहाँ पर देखने के लिए नज़र अब आएगी। सच में वो चीज़, वो अपडेट आपके लिए आज साकार हो चुका है। उत्तर प्रदेश बता देते हैं कि ये विज्ञापन हमने आप पे वीडियो बनाए थे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ हो चुका है। अगर आप एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के विज्ञापन का इंतजार कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। उत्तर प्रदेश एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती विज्ञापन तिथि का जो है अभ्यर्थी बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बताया है कि एलटी ग्रेड के शिक्षक भर्ती जो विज्ञापन है वह कब जारी होगा। और आप सभी को बता देते हैं कि वर्तमान में देखे जाएंगे एक दस हज़ार से ज़्यादा रिक्त पद, लेकिन लोक सेवा आयोग विज्ञापन पदों पर भर्तियों का विज्ञापन जारी करेगा। और यह सब जो है बड़ा सवाल बन रहा है कि राजकीय माध्यमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक प्रवक्ता के कुल पाँच हज़ार से ज़्यादा पद भर्ती करने का पूरा रास्ता साफ हो चुका है, जिसमें एलटी ग्रेड जीआईसी के भी फॉर्म अप्लाई करने के लिए कैलेंडर तैयार हो चुके हैं, लेकिन पदों की संख्या भी बढ़ाई जा सकती है, लोक सेवा आयोग ने बताया है। उत्तर प्रदेश यहाँ पे उत्तर प्रदेश जो है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर के अधिचयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्राप्त हो चुके हैं और अभी भी वर्तमान में अधिचयन प्राप्त हो रहे हैं। निदेशालय ने जो है समकक्ष अर्हता का विवाद जो है पूरी तरह से निरस्त कर चुका है और शासन स्तर पर इस संबंध में पत्र लिख करके भेज दिया है। जैसे ही लोक सेवा आयोग को शासन स्तर पर मंजूरी मिलती है तो लोक सेवा आयोग की तरफ से एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का विज्ञापन घोषित कर दिया जाएगा। लेकिन बता देते हैं कि इस जो है नोटिफिकेशन को देख करके आपको हटने की ज़रूरत नहीं है। हम वो चीज़ लेकर के आए हैं, एक सेकेंड, वो चीज़ अपडेट करने वाले हैं आपको कि जो भी है तो ये अपडेट आपको मैं बताने वाली हूँ कि वो तो अपडेट हम बहुत पहले आपको दे चुके थे, लेकिन यूपी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2024 यानी आठ हज़ार एक सौ छाछठ एलटी ग्रेड शिक्षक पदों पर नई भर्ती जल्द पूरी ये डिटेल्स जान ले। यहाँ पे देखेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो यूपीपीएससी फिर से प्रदेश में राजकीय माध्यमिक कॉलेजों में आठ हज़ार एक सौ छाछठ एलटी ग्रेड शिक्षक पदों पर भर्ती करने जा रही है और इस नए वर्ष में जो है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2024 के लिए योग्य महिला पुरुष अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। यूपी एलटी ग्रेड 2024 के करीब आठ हज़ार एक सौ।
पदों पर एलटी ग्रेड शिक्षक के जो है चयन की प्रक्रिया स्टार्ट होने वाली, यानी भर्ती की प्रक्रिया विज्ञापन जारी होने वाला है। आप इस फॉर्म को जितना जल्द हो सके आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एलटी ग्रेड शिक्षकों के रिक्त पदों का मांगा ब्यौरा, सारा ब्यौरा मिल चुका है और विज्ञापन जारी हो चुके हैं। तो ये है विज्ञापन गाइस, माध्यमिक कॉलेजों में होगी आठ हज़ार एक सौ छाछठ शिक्षकों की भर्ती एलटी ग्रेड के। ये है विज्ञापन, आप देख सकते हैं। हम विज्ञापन आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखेंगे राजकीय माध्यमिक कॉलेजों में एलटी ग्रेड शिक्षक के रिक्त पदों के लिए जो है भर्ती होगी। कुल रिक्त पदों की तादाद पिछली भर्ती के कुछ कम होगी। लिखित परीक्षा करा करके चयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ही कराएगा और शासन ने करीब आठ हज़ार एक सौ छाछठ पदों पर जो है शिक्षक चयन के लिए निर्देश माध्यमिक को निर्देश दिया है और कहा गया है कि वे आयोग के संपर्क करके भर्ती कराएँ। शासन का जो है निर्देश है कि राजकीय कॉलेजों के शिक्षकों की कमी के पठन पाठन प्रभावित न हो। विशेष जो है सचिव कुमार राघवेंद्र सिंह ने जो है शिक्षा निदेशालय निदेशक माध्यमिक को पत्र भेजा है और जिसमें कहा है कि राजकीय कॉलेजों में सहायक अध्यापक पुरुष शाखा के छः हजार चार सौ सतहत्तर जो पद रिक्त दिए गए हैं, जिसमें पाँच हजार छः सौ चौबीस रिक्त पदों का अधिचयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेजा जा चुका है। शेष आठ सौ तिरपन पदों की अधिचयन अभी भेजा जाना शेष है। निर्देश है कि आठ सौ तिरपन पदों का जो है अधिचयन शीघ्र भेजा जाए और सहायक अध्यापक पुरुष महिला में दस हजार सात सौ सिक्सटी एट पदों का अधिचयन दो हज़ार सत्रह अठारह में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने भेजा गया था, जिसमें जो है अभी तीन हज़ार चार सौ पचपन पदों पैनल आयोग में मिला है। शेष सात हज़ार तीन सौ तेरह पदों का संबंध में स्थित स्पष्ट नहीं, स्थिति जो है स्पष्ट नहीं है। इन पदों के लिए जो है फिर से चयन किया जाएगा और फिर जो है पदों का अधिचयन दोबारा भेजना होगा और इस आयोग से जो है मान्य सम, सामान्य बना करके स्पष्ट करे ताकि भर्ती कराई जा सके। शिक्षक निदा, शिक्षा निदेशालय प्रक्रिया तेज कर रहा है और जो है इस साल में भर्ती का प्रक्रिया आयोग आगे बढ़ाई जाएगी। बता देते हैं कि यहाँ पे देखें कि विभिन्न कारणों से जो है कुछ दिनों तक नियुक्ति प्रक्रिया फंसी रही और लेकिन अब बेसिक शिक्षा विभाग को छत्तीस हजार पाँच सौ नब्बे नए सहायक अध्यापक मिल गए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नवनियुक्त शिक्षकों को युक्ति पत्र नियुक्ति पत्र देते हुए सिक्सटी नाइन थाउज़ेंड शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में बड़ी उपलब्धि बताया है। बेसिक शिक्षा व्यवस्था और प्रदेश देश की जो है नींव ठहराते हुए उन्हें शिक्षकों से कहा है कि मान्यता से जुटे हुए बेसिक शिक्षा का कार्यालय कायाकल्प कर दे। बेसिक शिक्षा परिषद ने शनिवार को जिलों में सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र वितरित किए और जिसकी शुरुआत मंत्री, मुख्यमंत्री ने अपने सरकारी आवास पर छह नव नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देकर के योगी ने कहा कि नवनियुक्त शिक्षक विद्यालय में नए परिवेश दे और परिवर्तन के वाहक बने। शिक्षक आप अपने को जो है बिल्कुल नए ज्ञान और तकनीकी से समृद्धि करे, बेसिक शिक्षा का को मज़बूत करके और प्रदेश को अग्रणी राज्य बनाए जा सका। तो यहाँ पर आई होप आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी खुशखबरी मिली है। तो हमारे यदि चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस करना। यहाँ पे सारा कुछ एल ग्रेड का मैं शो करने वाली हूँ, आप देख सकते हैं। नाम है माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश सरकार, भर्ती का नाम है UPPSC मतलब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से विज्ञापन जल्द जारी होगा। आठ हजार एक सौ सात छठ पद है। नौकरी यूपी सरकारी नौकरी, आवेदन की तारीख जल्द ये शुरू हो जाएगी। आवेदन की तारीख जो है और ये वेबसाइट है, आप देख सकते हैं पदों की संख्या है, सारा सब कुछ डिटेल्स बहुत जल्द आ जाएगा। फॉर्म को ऑनलाइन करने के लिए ओबीसी के लिए 125 रहेगा, मतलब सारा डिटेल्स आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप हमारे चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से आपको प्रोवाइड हो जाए। Thanks for watching, God bless you.